कॉन्ग्रेचुलेशंस मिस्टर modi, पाकिस्तान जीत गया। भारत में जा बजा फैली हुई तुम्हारी गुंडागर्दी का तोहफा जो भारत की जनता ने तुम्हारी हार की सूरत में तुम्हारे मुंह पर दे मारा है।
केजरीवाल उनकी भाषा और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की भाषा एक ही दिखाई पड़ती है।
क्या भारत के अंदर जनता वोट किसको दे ये पाकिस्तान तय करेगा क्या? क्या पाकिस्तान हमारा हितैषी है क्या?
दिल्ली चुनाव का नतीजा आ चुका है और जनता ने एक बार फिर से आम आदमी पार्टी को सत्ता में बिठाया है। इस चुनाव पर अब पाकिस्तान से भी प्रतिक्रियाएं आने लगी हैं।
मैं हूं किरण नाज। कॉन्ग्रेचुलेशंस मिस्टर modi, पाकिस्तान जीत गया। पाकिस्तानी अवाम सोच रहे होंगे मैं किस मुकाबले की बात कर रही हूँ, लेकिन सरहद पार समझ आ रही होगी कि मैं क्या बात कर रही हूँ। क्या हुआ modi जी, ये दिल्ली असेंबली तो नहीं थी, ये तो India Pakistan का मुकाबला था ना। इंडिया में ही इंडिया को शिकस्त हो गई, पाकिस्तान की जीत हो गई, ये क्या हो गया? तो मिस्टर modi, अब आपका नफरतों का मंजन और नहीं बिकने वाला। तुमने खुद को इंडिया कहा, आम आदमी पार्टी को पाकिस्तान कहा और अवाम ने पाकिस्तान को अपने लिए मुंतखब किया। ये है तुम्हारी नफरतों का, तुम्हारी गैर इंसानी पॉलिसीज का, भारत में जा बजा फैली हुई तुम्हारी गुंडागर्दी का तोहफा जो भारत की जनता ने तुम्हारी हार की सूरत में तुम्हारे मुंह पर दे मारा है। भारत की जनता ने झाड़ू मार मार कर तुम्हें दिल्ली की सियासत से बेदखल कर दिया है। बेहिस जंगली पार्टी की इंतखाबी मुहिम में मुसलमानों के खिलाफ खुलकर नफरत का इजहार किया गया। सिर्फ नफरत की बुनियाद पर इलेक्शन जीतना चाहते थे ना। ये हिकमत अमली modi जी आप और अमित शाह गुजरात में इस्तेमाल करते रहे हैं। आपकी मुहिम में गद्दार, दहशतगर्द, शाहीन बाग, पाकिस्तान, मुसलमान जैसे मौज़ूआत नुमाया थे, लेकिन दिल्ली के अवाम ने सियासत का ये गुजरात मॉडल कबूल नहीं किया। दिल्ली ने पहले भी कभी गुजरात के कसाब को या उसकी जमात को वोट की सूरत में इज्जत नहीं बख्शी, लेकिन इस बार तो ताकत का नशा modi और उसके हामियों को कोई और ही राग सुना रहा था ना। नताइज ने सारा नशा हरण करके रख दिया। सत्तर में से तिरसठ सीटें दिल्ली की आवाम ने सीधी सीधी आम आदमी पार्टी को दी हैं, यानी modi जी आपके मुताबिक पाकिस्तान को दिए। तो ये क्या हो रहा है modi जी? आप शहरियत के बिल से पाकिस्तान में रहने वाली अकलियत को अपने मुल्क में पनाह देना चाहते हैं और भारत की अक्सरियत पाकिस्तान के हक में चले गए। नफरत का अंजाम यही होता है modi. कश्मीर के लोग पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाते हैं तो तुम वहां से दाना पानी बंद करने की कोशिश करते हो। दिल्ली में तुम्हारे लिए शाहीन बाग में एहतजाज होता है तो तुम मासूम तलबा पर आर एस एस के गुंडे छोड़ देते हो। नफरत की आग में अल्लाह जाने अब तुम दिल्ली वालों के लिए क्या सोच रहे हो, लेकिन अवाम तुम्हारी वो इंसान है और इंसानों वाले फैसले करती है जो तुम्हारे हक में बिल्कुल नहीं जाते हैं।
पाकिस्तान को बोलने का मौका हमारे नेताओं ने ही दिया है। अगर हम दिल्ली चुनाव की बात करें तो इस चुनाव में पाकिस्तान का काफी नाम लिया गया था, वो भी सत्ता में बैठी पार्टी बीजेपी के द्वारा। बीजेपी अपनी चुनावी रैलियों में विपक्ष की तुलना पाकिस्तान से करता रहा है। बीजेपी नेता कपिल मिश्रा ने ट्वीट करके ये कहा था कि आठ फरवरी को दिल्ली में इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मैच होने जा रहा है। अमित शाह भी तकरीबन हर रैली में पाकिस्तान का नाम लेते दिखाई देते थे।
उरी पर हमला किया, पुलवामा पर हमला किया। सोनिया जी आपकी और मनमोहन सिंह की सरकार थी, कुछ करते नहीं थे। मौनी बाबा चुप बैठे रहते थे, कुछ नहीं करते थे। modi जी के समय हमला किया, modi जी ने दस ही दिन में एयर स्ट्राइक और सर्जिकल स्ट्राइक कर कर पाकिस्तान के घर में घुसकर आतंकवादियों को सबक सिखाने का काम। मित्रों, modi जी ने ठीक किया या नहीं किया? जोर से बोलिए, ठीक किया या नहीं किया? इसका भी एक Congress and Congress and company, Lalu Prasad Yadav and company विरोध करी है। वो कह रहे हैं सबूत कहां है, सबूत कहां है? और इमरान खान भी कह रहे हैं सबूत कहां है। ये सारे मुद्दों पर लालू प्रसाद, कांग्रेस, ममता, केजरीवाल, उनकी भाषा और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की भाषा एक ही दिखाई पड़ती है। बिहार वालों, मुझे तो मालूम ही नहीं पड़ता ये सबके बीच में रिश्ता क्या है, रिश्ता क्या है। देश के हित की कोई भी बात करो, इसका विरोध करते हैं।
क्या होता है कई बार, यहाँ राहुल बाबा का स्टेटमेंट आता है, केजरीवाल जी का स्टेटमेंट आता है, तुरंत दूसरे दिन, अरे सुनो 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 सुनो, राहुल बाबा और केजरीवाल का स्टेटमेंट आता है, तुरंत दूसरे दिन पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान का स्टेटमेंट आता है। और आप दोनों स्टेटमेंट यूट्यूब पर देख लो, दोनों स्टेटमेंट एक समान है। मैं बहुत सोचता हूं इन दोनों के बीच में रिश्ता क्या है, मेरी समझ में नहीं आता। जो बात राहुल बाबा और केजरीवाल करते हैं वही बात इमरान खान करते हैं, जो बात इमरान खान करते हैं वही ये दो करते हैं। भाई आपके बीच में रिश्ता क्या है, मटियाला वालों को जरा बता तो दो एक बार।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी पीछे नहीं रहे। वह भी अपने भाषणों में पाकिस्तान का इस्तेमाल करते नजर आए।
आतंकवादी जो पहले भारत के अंदर आकर के जगह जगह विस्फोट करते थे, उन सबको यमलोकपुरी की यात्रा पर भेजना शुरू कर दिया हमारे सुरक्षा बलों के जवानों ने। उनके लिए कहा गया कि भाई भारत की धरती तुम्हारे लिए नहीं है, तुम्हारे लिए तो अब बोली नहीं, हमारे सुरक्षा बलों के जवानों की गोली है, और ये गोली खाओ, अपनी यात्रा पर जाओ। कांग्रेस और केजरीवाल इन उपद्रवियों को क्या खिलाते थे? बिरयानी। और हम क्या खिला रहे हैं? गोली।
जब दिल्ली में चुनाव हो रहे हैं तो अरविंद केजरीवाल के पक्ष में कौन बयान दे रहे हैं? पाकिस्तान के मंत्री। यानी अब दिल्ली की जनता पर उसे विश्वास नहीं है, इसलिए पाकिस्तान के मंत्रियों से बयान जारी करवाया जा रहा है। क्या भारत के अंदर जनता वोट किसको दे ये पाकिस्तान तय करेगा क्या? क्या पाकिस्तान हमारा हितैषी है क्या? जिस कार्य से पाकिस्तान खुश होगा क्या हमें वह कार्य करना चाहिए? क्या पाकिस्तान भारत की प्रगति से खुश होगा? लेकिन भाइयों बहनों, अरविंद केजरीवाल के पक्ष में पाकिस्तान के मंत्री क्यों बयान जारी कर रहे हैं?
और भी कई बीजेपी नेताओं ने पाकिस्तान का जिक्र अपने भाषणों में किया।
जो दिल्ली सरकार की जमीन खाली होती है वहीं पे मजार बन जाती है, वहीं कब्रिस्तान बन जाता है, मगर दिल्ली सरकार क्यों नहीं करती, उनको हटाती नहीं है, क्योंकि दिल्ली का मुख्यमंत्री कहता है मुझे मुसलमान का वोट चाहिए। दिल्ली का मुख्यमंत्री कहता है मैं तो शाहीन बाग के साथ हूं। उप मुख्यमंत्री कहता है मैं तो जे एन यू के साथ हूं, जो कह रहे हैं कि देश के टुकड़े कर दो। मुख्यमंत्री ऐसा बोलता है, उप मुख्यमंत्री ऐसा बोलता है, उसके बाद में भी दिल्ली की जनता नहीं जाग रही है, हमें जगाना पड़ रहा है। जब तक घर में आग नहीं लगेगी, मेरा घर खत्म नहीं हो जाएगा, मेरी hindu बेटी को कोई मुसलमान नहीं उठा के लेके जाएगा, तब तक hindu जागता नहीं है। ये हमारे में कमी है।
पाकिस्तान अब जो कुछ भी बोल रहा है उसे बोलने का मौका तो बीजेपी सरकार ने ही दिया है। अगर बीजेपी पाकिस्तान का नाम ना लेती तो शायद पाकिस्तान भी कभी इस पर तंज नहीं कसता। Bureau report, Punjab Today T V.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.